और अगली बड़ी खबर है पश्चिम बंगाल से, जहां पार्थ चटर्जी के फार्म हाउस में दिनदहाड़े चोरी का मामला सामने आया है। पार्थ के गांव में 20 बीघे में बने फार्म हाउस में चोरी हुई है। दो बड़े बैग और बक्से उठाकर ले गए चोर। लोगों ने रोका तो चोरों ने अपने आप को ईडी का अधिकारी बताया। ईडी कर रही है जांच, असली चोर थे या पार्थ के आदमी। और इस पूरी खबर पर देखिए हमारे संवाददाता विपिन चौबे की इस रिपोर्ट को।
बंगाल के चर्चित शिक्षा भर्ती घोटाले में मुख्य आरोपी पूर्व मंत्री पार्थ चटर्जी की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। एक तरफ पार्थ अपनी महिला सहयोगी अर्पिता के साथ ईडी की कस्टडी में है, तो दूसरी तरफ उनका जो गांव है साउथ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट के बेगमपुर के पूरी गांव में जो उनका गांव है, वहां पर जो उनका मकान है, जो उनका फार्म हाउस है, वहां पर दिन दहाड़े चोरों ने हाथ साफ कर दिया। इस वक्त आप उसी घर की तस्वीरें देख रहे हैं जो बेगमपुर में पड़ता है।
क्या आप अपनी कृषि भूमि से 10 गुना ज्यादा कमाना चाहते हो? तो Ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए और साधकों से सीधे सीखिए।
साउथ 24 परगना का ये बेगमपुर इलाका है और बेगमपुर इलाके का ये पूरी गांव है जहां पर उनका ये मकान था और ये मकान उनकी बेटी सोहिनी के नाम पर है। यहां पर आप देखेंगे उनके नाम का बोर्ड लगा हुआ है, इस घर का नाम विश्राम रखा गया है और ये सोहिनी उनकी बेटी का नाम है। उनकी बेटी के नाम पर ये मकान उन्होंने बनवाया हुआ था। लगभग 20 बीघे में ये पूरी प्लॉटिंग है, 20 बीघे का ये प्लॉट है और 20 बीघे में एक मकान आपको सामने दिखाई देगा। उस मकान के पीछे तालाब आपको नजर आएगा और इस घर में पार्थ चटर्जी अर्पिता मुखर्जी के साथ कई बार आते थे दिन में यहाँ पर, जब उन्हें विश्राम करना होता था या जब आम का सीजन होता था तो भी यहाँ पर आया करते थे। आसपास के लोगों के मुताबिक दो दिन पहले दोपहर के एक बजे दो गाड़ियों में लोग भरकर आते हैं और दिन दहाड़े यहाँ पर ताला तोड़ने की कोशिश करते हैं। लोगों ने जब उनको रोकने की कोशिश की तो उन लोगों ने खुद के ईडी के अधिकारी होने का दावा किया, जिसके बाद लोग डर गए और लोग पीछे चले गए। लोगों ने फिर भी ऑब्जेक्शन करने की कोशिश की तो उन चोरों ने उन्हें धमकाते हुए कहा कि वो ईडी के अधिकारी हैं। इस बात से लोग पहले से वाकिफ थे क्योंकि ईडी की कस्टडी में है पार्थ चटर्जी और लगातार ईडी उनके घरों पर रेड कर रही है, इसलिए लोग पीछे हट गए। उसके बाद चोर दाखिल होते हैं और अंदर आपको अभी भी नजर आएगा कि जो मेन डोर है उसका दरवाजा खुला हुआ है और उस दरवाजे में ताला लटका हुआ है। ये दरवाजा देखिए, एक उसका दरवाजा खुला हुआ है और एक उसका जो फाटक है वो बंद है, जो ग्रिल है वो बंद है और उसमें एक ताला लटकता हुआ नजर आ रहा है। उसके बाद वो लोग घर में घुसते हैं। लगभग एक घंटे तक इस पूरे घर में वो लोग रहते हैं, छानबीन करते हैं और अपनी गाड़ियों में कई बड़े बैग और बक्से भर के ले जाते हैं। उन बड़े बैग और बक्सों में क्या था ये किसी को भी नहीं पता है, क्योंकि ये अंदर आलीशान मकान है। लोगों का ये दावा है कि यहाँ पर कम से कम पांच नौकर उनके रहा करते थे, लेकिन कोविड के बाद जब स्थितियां खराब हुई तो तमाम नौकरों को उन्होंने यहां से छुट्टी दे दी और तब से ये मकान खाली था।
लोगों को आशंका है और इस बात का भी दावा किया जा रहा है कि अर्पिता मुखर्जी और पार्थ चटर्जी के तमाम मकान, तमाम फ्लैट, तमाम फार्म हाउसेस की तरह यहां भी कैश होने का अंदेशा है और इसी अंदेशे के तहत चोरों ने यहां दिन दहाड़े हाथ साफ किया। जो बैग और बक्से चोर ले गए हैं उसमें क्या था, कितना था, ये किसी को अंदाजा नहीं है। ईडी पार्थ चटर्जी से अब इस बात के बारे में भी बातचीत कर रही है, इस बात को लेकर भी बातचीत कर रही है कि इस घर में क्या उन्होंने यहां भी पैसे छिपा रखे थे, यहां भी ज्वेलरी थी जो चोरी हुई है, क्या उनके लोग थे इसमें शामिल या फिर क्या था ये पूरा मामला, वो समझने की कोशिश कर रही है। ईडी यहां भी आ सकती है, यहां भी दबिश डाल सकती है। फिलहाल इस घर में चोरी हो गई है और पार्थ चटर्जी की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। एक तरफ वो ईडी के कस्टडी में है और दूसरी तरफ दिन दहाड़े जिस शख्स के नाम का सिक्का चलता था, जो शख्स इतना इतना मशहूर था बंगाल की राजनीति में, जिसका दबदबा इतना ज्यादा था, अब उसके घर में चोर दिन दहाड़े हाथ साफ कर दे रहे हैं। कैमरा पर्सन गजेंद्र के साथ विपिन चौबे, TV9 Bharatvarsh, Begampur, Kolkata, south 24 Pargana.
क्या आप अपनी कृषि भूमि से 10 गुना ज्यादा कमाना चाहते हो तो Ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए और साधकों से सीधे सीखिए।